मानिय देगी यहां किसानों की विश्वे में भी बात्चित हुई है बहुत से महत्वपूर काम और बहुत से नए तरीके से नई सोच के साथ पिछले दिनों किया गया है और मानिय राश्पती जी ने अपने अभी भाशन में उसका जीकर भी किया है लेकिन जिस प्रकारत यहां चलता करने का प्रयास हुआ है मैं नहीं जानता हुआ अज्ञान बस है कि जान बुच करते है क्योंकि कुछ चीज़ा ऐसी है अगर जानकारिया हो दी तो शायद हम ऐसा न करते हैं हम जानते हैं कि डेड़ गुना MSP करने वाला भी शाय है कितने लंबे समय से अठका हुआ हमारे समय का नहीं से पहले समय लेकिन यह किसानों के परती हमारी जिम्मेवारी सी कि उस काम को भी हमने पुरा कर दिया हो बहराम है सींचाई योजनाएं असी नभे परसंद धन खर्चा करके बिस बिस सांसे पड़ी हुई थी कोई पूछने माना नहीं था फुटो निकलवाजी बद काम हो गया है हमको करीब 99 ऐसी योजनाओं को हाथ लगाना पड़ा एक लास करोड रुपे से ज़्यादा खर्च करके उनको उसके लॉजिकल एंट तक ले गए और अब किसानों को उसका खायदा होना शुग हुए प्रदान मंतरी फसल बिमा योजना इस प्रदान मंतरी फसल बिमा योजना के तहर इस वबस्ता से किसानों में की विश्वास पैदा हुआ है किसानों की तरफ से करीब 13,000 करोड रुपे फ्रिमीम आया लेकिन प्राकूर्टिक आपदा के कारण जो नुक्षान हुआ उसके तहर करीब 56,000 करोड रुपे किसानों को बिमा योजना से प्राकूर्टिक आपदा किसान की आय भरे यह हमारी प्राकूर्टिक ता है इंपुट कॉस्ट कम हो यह हमारी प्राकूर्टिक ता है और पहले MSP के नाम पे क्या होता था हमारे देश में पहले साथ लाग टन दार और तिलहन की खरीद हुई हमारे कारे काल में सो लाग टन साथ और सो का फर्ट तो समझाएगा इनाम योजना आज डिजिटल वर्ड है हमारा किसान भी मोबाइल फोन से दुनिया के दान देख रहा है समझ रहा है इनाम योजना के जाते किसान अपना बाइजार में माल बेज सके उस योजना को लिया हमने और मुझे खुशी है कि गाउं का किसान इस विवस्ता से करीब पौने दो करोड किसान अब तक उससे जूर चुके हैं और करीब परीब एक लाख करोड रुपय का कारोबार किसानों ने अपनी पैदावरता इस इनाम योजना से किया टेक्रालोजी का उप्योग किया है हमने किसान क्रेजिक कार का विस्तार हो उसके साथ साथ एनाइड अक्टिविटी चाए पशु पालन हो मचली पालन हो मुर्गी पालन हो सौर उर्जा की तरब जाने का प्रयास हो सोलार पम की बात हो ऐसे नए अनेक चीजे जोड़ी है जिसके कारण आज उसकी आर्थिक स्थिती में भी एक बहुत बड़ा बड़लाव आया है 2014 में हमारे आने से पहले क्रिशी मंत्रालाए का बजेट 27,000 करोड रुपी था अब ये बढ़कर के 5 गुना 27,000 करोड था बढ़कर के 5 गुना और लगभग 1.5 लाख करोड हमने पहुँचा जा पीएम किसान सम्वानी हो जना किसानों के खाते में सीधे पैसे जाते हैं अब तक करीब 45,000 करोड रुपीए किसानों के खाते में ट्रांसफर हो चुट है कोई बिच्वालिया ने कोई फाइलों की जिंजट नहीं एक प्लिक दमाया पैसे पहुँच गए लेकिन मैं जरूर यहां मानिय सदस्यों से आगरा करूँगा कि राजनीती करते रहिए करनी भी चाहिए क्योंकि मैं जानता हूँ आपकी तकलिफ लेकिन क्या हम राजनीती करने के लिए किसानों के हितों के साथ खिलबार करेंगे मैं उन मानिय सदस्यों से विश्य साधरे करूँगा कि अपने राजनीती में देखे जो किसानों के नाम पर बढ़कर करके बोर रहें वो जड़ा जादा देखे कि क्या उनके राजनीती के किसानों को पी-एम किसान सम्मान निधी मिले उसके लिए वो सरकारे किसानों की सुची क्यों नहीं दे रहे हैं ये जोजना के साथ क्यों नहीं जोट रहे हैं नुक्सान किसका हुआ किसका नुक्सान हुआ उस राज्य के किसानों का हुआ मैं चाहूँगा यहां कोई मानिय सदस ऐसा नहीं होगा कि जो दबी जबान में है खुल करके शायद न बोल पूआ है क्योंकि कहीं जगा पे बहुत कुछ होता है लेकिन उनको पता होगा उसी प्रकार से मैं मानिये फ़तस्व के कहूंगा जिन्होंने किसानों के लिए बहुत कुछ कहा है उन राज्यों में जड़ा देखिए आप कि जहां किसानों को वादे करकर के बहुत बड़ी बाते करकर के बोट बटोर लिए शफ़त ले लिए सब्ता सिहां संपा लिया लेकिन किसानों के वादे पूरे नहीं किये गए कम से कम में यहां बैठे हुए माननिय सदक के उन राज्यों के भी प्रतिनिती होंगे तो वो जरूर उन राज्यों को कहे कि किसानों को उनका हक देने में कोता ही न बढ़ते